वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर दबाएं हमारे न्यू वीडियो नोटिफिकेशन पाने के लिए।
Career options after BA. अब हर फील्ड में कंपटीशन बहुत बढ़ चुका है। किसी एक डिग्री से जिंदगी सेट करना आसान नहीं है, इसलिए लोग अब स्किल बेस्ड कोर्स की तरफ ज्यादा फोकस करने लगे हैं। ग्रेजुएशन के बाद बिजनेस एनालिटिक्स, वकालत, डेटा साइंस जैसे कोर्स करके बीटेक पास कैंडिडेट्स जितनी सैलरी कमाई जा सकती है। बारहवीं के बाद स्टूडेंट्स के सामने करियर ऑप्शंस की लाइन लग जाती है। बारहवीं किसी भी स्ट्रीम से की हो, उसके बाद ग्रेजुएशन के लिए सही कोर्स चुनना बहुत मुश्किल होता है। कोशिश यही करनी चाहिए कि आप जिस फील्ड में नौकरी करना चाहते हैं उससे जुड़ा कोई कोर्स करें। अगर आपने ग्रेजुएशन में b.A. किया है तो उसके बाद कुछ खास कोर्स की पढ़ाई करके बेहतरीन पैकेज वाली नौकरी हासिल कर सकते हैं। Business analyst career path. Business analyst देश के सबसे बेहतरीन करियर ऑप्शंस में से एक है। ये पेशेवर समस्याओं को एनालाइज कर उनका प्रैक्टिकल सॉल्यूशन निकालते हैं। किसी भी कंपनी की ग्रोथ में इनकी भूमिका अहम होती है। ये कंपनी के फ्यूचर को ध्यान में रखते हुए सही फैसले लेते हैं। इसके लिए वह पिछले कुछ सालों में लिए गए फैसलों, परफॉर्मेंस और रिजल्ट के डेटा का इस्तेमाल करते हैं। बिजनेस एनालिस्ट का शुरुआती पैकेज ही लाखों में होता है। Data scientist salary. Data science एक उभरता हुआ करियर ऑप्शन है। ज्यादातर लोगों को लगता है कि डेटा साइंटिस्ट बनने के लिए साइंस स्ट्रीम से पास आउट होना जरूरी है, जबकि ऐसा है नहीं। आप b.a. के बाद डेटा साइंस से जुड़ा कोर्स करके इस क्षेत्र में करियर बना सकते हैं। डेटा साइंस में सिस्टम, एल्गोरिदम और साइंटिफिक मेथड्स का इस्तेमाल करके अनस्ट्रक्चर्ड और स्ट्रक्चर्ड डेटा से इंसाइट्स निकालने होते हैं। कुछ सालों के अनुभव के बाद आसानी से 60, 70 लाख रुपए कमा सकते हैं। करियर इन लॉ। देश में वकीलों की डिमांड बढ़ती जा रही है। वकील कई तरह के होते हैं, criminal lawyer, corporate lawyer, family and relationship lawyer आदि। वकील बनने के लिए एलएलबी करना जरूरी है। आजकल एलएलबी और एलएलएम के कंबाइंड यानी इंटीग्रेटेड कोर्स भी चलन में है। अच्छे संस्थान से एलएलबी करके आप चाहें तो लॉ की किसी एक स्पेसिफिक फील्ड में सर्टिफिकेट कोर्स भी कर सकते हैं। एक बार नाम बन जाने के बाद हर महीने लाखों रुपए आसानी से कमा सकते हैं। Assistant professor salary. Assistant professor को सातवें वेतन आयोग के हिसाब से सैलरी दी जाती है। असिस्टेंट प्रोफेसर बनने के लिए b.a. के बाद संबंधित विषय में मास्टर्स कर लें। इसके बाद नेट या जेआरएफ क्लियर करके किसी भी यूनिवर्सिटी या कॉलेज में असिस्टेंट प्रोफेसर के तौर पर नौकरी कर सकते हैं। इसके लिए पीएचडी करना अनिवार्य नहीं है। ऐसी ही नई नई एजुकेशनल वीडियो देखने के लिए यदि आप चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन जरूर दबाएं, जिससे आपको हमारी आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन समय पर मिलते रहे। मिलते हैं ऐसी ही नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।